हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 24 फरवरी 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले हमारा परिवार parivartan IAS Academy परिवार पचास हज़ार का जो मार्क है, नंबर है, वो टच कर चुका है। इसके लिए आप सबको बधाई। और जिन साथियों को 2021 में एग्जामिनेशन देना है उनके लिए केवल एक ही संदेश है, पूरी ताकत से और पूरी मेहनत से अपनी तैयारी करिए। जिन टॉपिक्स में आपको समझ में नहीं आता और मेहनत करिए और इसी साल 2021 में ऑफिसर बनकर वापस आइए। तो सबसे पहले बात करेंगे vaccine roll out for older people soon, यानी हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन भारत के अंदर चल रहा है, जिसके अंदर वेरियस कैटेगरीज के अंदर या जो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया था दो इंपॉर्टेंट वैक्सीन को, कौन-कौन सी, बायो, एक तो जो भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और दूसरी अस्ट्राजेनेका की कोविशील्ड, इन दोनों वैक्सीन को जो है वो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया था। प्रायोरिटी के अंदर जो हमारी हेल्थ पॉलिसीज थी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेकर, उसमें पहले front line worker, health care worker और उसके बाद सीनियर सिटीजन्स को भी वैक्सीन के रोल आउट के बारे में यहाँ पर बताया गया। रिसेंटली आपने देखा होगा कि भारत के कई सारे स्टेट्स के अंदर जो है कोविड नाइन्टीन के केसेस के जो नंबर है वो इंक्रीज़ हुए। उसके बाद यहाँ पर वैक्सीनेशन को और ज़्यादा तेज़ करने के बारे में बात की जा रही है। वेरियस स्टेट्स ने और वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स ने कई जगह पर लॉकडाउन की भी अनाउंसमेंट करी है और ओवरऑल इसके पीछे अलग-अलग वजह हो सकती है। कई लोग ये मानते हैं कि जो नए वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं जैसे यूके स्ट्रेन, ब्राज़ील स्ट्रेन और साउथ अफ्रीका स्ट्रेन, इनकी वजह से भी हो सकता है कि ये वायरस जो है वो भारत में देखने को मिले या नंबर ऑफ़ केसेस जो है जंप होते हुए दिखाई दे। इनके अलावा दो यहाँ पर वेरिएंट्स देखे गए हैं, एन फोर फोर के और ई फोर एट फोर क्यू। ये जो वर्ड है ये आप लिख लेना, ये जो है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये वेरिएंट्स डिटेक्ट करे गए हैं महाराष्ट्र, केरला और तेलंगाना के अंदर, ये वेरिएंट से रिलेटेड है, तो ये आप इसको नोट करेंगे। कई बार जो UPSC है वो प्री में इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि पर्टिकुलर वर्ड जो है न्यूज़ में रहा ये किससे रिलेट करता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो है बात की गई है Indradhanush three point O to fill gap in immunization, यानी भारत के अंदर मिशन इंद्रधनुष को शुरू किया जाएगा। थ्री पॉइंट ओ को मिशन इंद्रधनुष तो पहले से ही शुरू किया गया, तो यहाँ पर इसको फिर से जो है वो शुरू किया जा रहा है। थ्री पॉइंट ओ इसका पार्ट होगा, यानी थर्ड फेज इसमें शुरू किया जा रहा है। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि मिशन इंद्रधनुष के तहत जो डिजीज़ कवर किए जाएंगे इम्यूनाइजेशन को लेकर, वैक्सीनेशन को लेकर, वो कौन-कौन से हैं, वो आप सभी नीचे कमेंट करेंगे। इनके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेयर का एक इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जिसके अंदर बच्चों और लैक्टेटिंग वुमेन या प्रेग्नेंट वुमेन को जो है इम्यूनाइजेशन या टीकाकरण किया जाएगा ताकि उनको वेरियस डिजीज़ से बचा जा सके। इंद्रधनुष वर्ड को आप ब्रेक कर सकते हैं क्योंकि इसमें सेवन कलर होते हैं तो इसलिए सेवन डिजीज है, लेकिन कई जगह पर नो दो डिजीज और जो इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है, वो भी आपको ध्यान रखने, वो भी आपको नीचे कमेंट करने हैं। सेकेंड इन्फॉर्मेशन इसी पेज पे जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नेपाल के प्राइम मिनिस्टर के लिए एक ब्लो आपको देखने को मिलेगा। नेपाल के अंदर रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई है जिनके बारे में बात करूंगा, लेकिन यहाँ पर पॉलिटिकल चीज़ें हैं। नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं के पी शर्मा ओली, उन्होंने लोअर हाउस या प्रतिनिधि सभा या हमारे यहाँ जैसे लोकसभा बोलते हैं उसको भंग कर दिया था और वहाँ की प्रेसिडेंट जो है विद्या देवी भंडारी उसने परमिशन भी दे दी थी। इसके बाद पूरा का पूरा मामला जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ नेपाल के अंदर गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ नेपाल ने एक डिसीजन दिया कि नेपाल का जो लोअर हाउस है वो उसको भंग नहीं किया जाएगा, उसको रीइंस्टेटेड कर दिया जाएगा और अगले कुछ दिनों में ही लगभग तेरह दिन के अंदर अंदर 275 मेंबर का जो हाउस है उसको फिर से बुलाया जाएगा। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है, नेपाल वेरियस रीजन्स की वजह से इस टाइम न्यूज़ में है। पहला अगर आप देखेंगे पॉलिटिकली स्टेबिलिटी को लेकर नेपाल अपने आप में एक स्ट्रगल कर रहा है। दूसरा अगर आप देखेंगे भारत और चाइना के बीच में ईस्ट वाले रीजन में, सिक्किम वाले रीजन में नाकुला एक जगह है, वहाँ पर इश्यूज हुआ था। थर्ड अगर आप देखेंगे उत्तराखंड के कुछ यहाँ पर गांव है, एरियाज है जिसको लेकर नेपाल ने एक पॉलिटिकल मैप रिलीज़ किया था और उसमें सिंगोली ट्रीटी के बारे में डिस्कशन किया गया था, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से रिलेट कर सकता है। और रिसेंटली जो है ग्लेशियर बस्ट हुआ है, तो इस वजह से भी ये पूरा का पूरा रीजन जो है न्यूज़ में है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैं कहूँगा माउंट एवरेस्ट की हाइट के अंदर जंप किया गया था या उसमें थोड़ा इंक्रीज देखने को मिला था, ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो वेरियस टॉपिक आपको कनेक्ट करते हुए देख सकते हैं। ज्योग्राफी में हिमालयन रीजन पर क्वेश्चन हो सकता है या वेरियस पीक्स पर सवाल हो सकते हैं और रिवर पर भी सवाल हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे रिवर जो है इस रीजन से भारत में आती है। जैसे तीस्ता पर एक सवाल पूछा था, तीस्ता क्या, तीस्ता की ट्रिब्यूटरी कौन सी है, तीस्ता क्या राइट हैंड साइड से ब्रह्मपुत्रा से जो है वो एक ट्रिब्यूटरी है या नहीं है। इस तरह के क्वेश्चंस को आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और प्रैक्टिस करोगे, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी फ्रंट पेज से। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद पेज नंबर सेवन है ये ओपीडी का, और इसमें अगर आप नीचे देखेंगे लैंग्वेज इन डेंजर करके ये टॉपिक दिया गया, तो इसको मैं डिस्कस करूंगा क्योंकि यूनेस्को ने रिसेंटली एक रिलीज, एक, सॉरी, एक रिपोर्ट रिलीज करी थी और 2017 का ये डेटा है। इसके अंदर बताया गया कि 197 लैंग्वेज जो भारत के अंदर है, इंडिजीनियस लैंग्वेज जिसको बोलते हैं, वो कहीं ना कहीं उनको एक तरीके से समाप्त होने का डर है। और इसके अंदर जो लैंग्वेज इंक्लूड की जाती है इसमें 60% या तो नॉर्थ ईस्ट वाली है या अंडमान और निकोबार आइलैंड की है। अगर आप इंडिया का सेंसस या भारत की जनगणना के कॉन्टेक्स्ट में इसको देखेंगे तो 10,000 से नीचे वाली लैंग्वेज भारत की जनगणना के अंदर काउंट नहीं की जाती है। और यहाँ पर बताया गया यूनाइटेड नेशन ने 2022 से 2032 को एक डिकेड घोषित किया है इंडिजीनियस लैंग्वेज को लेकर, ठीक है। यानी इस इंडिजीनियस वर्ड आपको बार-बार देखने को मिलता होगा जब हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, सेल्फ रिलायंट इंडिया की बात करते हैं। और 21 फरवरी को मदर लैंग्वेज डे भी आपको देखने को मिलेगा। मदर टंग को लेकर कॉन्स्टिट्यूशन में, भारत के संविधान में कहाँ कहाँ पर डिस्कशन किया गया है वो आपको नीचे कमेंट करना है। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल, क्योंकि रिसेंटली नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आपने देखने को मिली होगी, उसके अंदर भी मदर टंग के अंदर लैंग्वेज को या अपनी एजुकेशन को प्रमोट किया गया। यूनेस्को की ये लिस्ट बताती है कि भारत के अंदर 197 जो लैंग्वेजेज है वो या तो वेरी एंडेंजर्ड है, वल्नरेबल है और या एक्सटिंक्ट है, या अगर आप देखेंगे इसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या सीवियरली एंडेंजर्ड, इस तरह के वर्ड यूज़ किए गए हैं। यहाँ पर vulnerable, definitely endangered, extinct, severely endangered और क्रिटिकली एंडेंजर्ड, इन वर्ड्स का मतलब क्या है ये यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसको पॉज करना और यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ जो लैंग्वेज उनके बारे में डिस्कस किया गया, जैसे ये जो लैंग्वेज है यहाँ पर जो ये लैंग्वेज दी गई दी गई जैसे बाल्टी, लाहौली, मोनपा, लद्दाखी, शेमा, कोन्याक, रोबा, कोरगिल, खंडेसी, इनके अंदर अगर आप देखेंगे लद्दाखी एंड बाल्टी जो है वो जम्मू एंड कश्मीर रीजन में बोली जाती है, मोनपा एंड सेमा जो है नॉर्थ ईस्ट के अंदर, और लाहौली क्योंकि लाहौल स्पीति एक इंपॉर्टेंट वैली भी है हिमाचल प्रदेश के अंदर, तो वहाँ पर ये लैंग्वेज बोली जाती है। तो लगभग पंद्रह हज़ार से कम यहाँ पर स्पीकर इस टाइम है। तो ये लैंग्वेजेज आप देखेंगे वेरियस इसमें कहीं ना कहीं एक क्रिटिकल इश्यूज फेस कर रही हैं। इनके अलावा यहाँ पर कुछ लैंग्वेजेस के डिस्कशन किया गया, जैसे हंडोरी लैंग्वेज है, निहाली है, खंडसेल, टोडा। ये टोडा ट्राइब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीवीटीजी के अंदर भी आती है और नीलगिरी हिल्स के आसपास आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर अंडमान और निकोबार ये वेरियस रीजन्स की वजह से न्यूज़ में है। तो ग्रेट अंडमानीज की जो स्पीकर है केवल पाँच रह चुके हैं। इसके अलावा ओंग है और जारवे है, ग्रेट अंडमानीज है। मैंने रिसेंटली पीवीटीजी ग्रुप दिखाया था, यानी पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, जिसके अंदर 75 ट्राइब को इंक्लूड किया जाता है, तो वो भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेट करेगी इंडिजीनियस लैंग्वेज को लेकर। तो अंडमान और निकोबार में पांच ऐसी ट्राइब्स को जो है पीवीटीजी ग्रुप या कह सकते हैं कि जिनके नंबर ऑफ पर्सन है वो बहुत ही कम है, तो इस तरह के ट्राइब्स आपको देखने को मिलेंगे, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप और वेरियस नेशनल पार्क और अलग-अलग ज्योग्राफिकल चीज़ों की वजह से अंडमान और निकोबार बहुत इंपॉर्टेंट है और न्यूज़ में है। तो हो सकता है कि सवाल आपको इस रीजन से किसी भी एंगल में पूछा जा सकता है, वो UPSC अपने हिसाब से सेट करती है, लेकिन हमें हर टाइप के क्वेश्चन के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा, यानी multi dimensional approach is the only ultimate for selection. ठीक है, आपको अलग-अलग डायरेक्शन में सोचना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। आपको मेहनत, जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे, पेज नंबर नाइन पे है, terrorism is a crime against humanity. United Nation Human Right Council का एक सेशन होता है जिसके अंदर भारत और पा-, भारत, पाकिस्तान, चाइना, ये सारी कंट्री जो है मेंबर स्टेट है। तो इन सभी के बीच में भारत के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, उन्होंने 46 सेशन को स-, जो है वो एक तरीके से संबोधित किया। तो इनमें कुछ वर्ड यूज किए गए। Terrorism continues to be one of the gravest threat to the humankind, यानी मानवता के लिए सबसे ख़राब जो चीज़ है वो है टेररिज्म। इसके अलावा ह्यूमैनिटी, अ, के अगेंस्ट जो क्राइम होता है ये वायलेट करता है बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट को, और जिसका, जिसका नाम है राइट टू लाइफ, यानी जो जीवन जीने का अधिकार है, जो फंडामेंटल राइट है, उसका ये वायलेशन करता है। इसीलिए टेररिज्म को सबसे ख़राब चीज़ें माना जाता है। इसके अलावा as an inclusive and pluralistic society and vibrant democracy के लिए इस तरह के टॉपिक पर डिस्कशन करना ज़रूरी है। भारत हमेशा से एक कन्वेंशन को लेकर यूनाइटेड नेशन में बात करता रहता है कि एक कन्वेंशन होनी चाहिए टेररिज्म को लेकर, और टेररिज्म को जो है वो डिवाइड नहीं किया जाता। टेररिज्म का मतलब टेररिज्म ही है, उसको पर्टिकुलर, अ, अच्छे टेरर, गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म में जो है डिवाइड नहीं किया जा सकता। इनके अलावा United Nation human right council में उन्होंने बताया कि हमने, अ, डायरेक्ट फूड सपोर्ट किया eight, eight हंड-, अ, एट हंड्रेड मिलियन इंडियंस को। इसके अलावा फाइनेंशियल सपोर्ट किया 400 मिलियन, अ, लोगों को, और ये कहीं ना कहीं इम-, अ, पेंडेमिक के इम्पैक्ट को काउंटर करने के लिए। इनके अलावा अगर आप देखेंगे 2020 में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को, अ, नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया था। तो ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो आपको देखने को मिलेगा, इंटर रिलेटेड जो चीज़ें करेंगे वो आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको पता होना चाहिए कि ह्यूमन राइट काउंसिल बेसिकली है क्या। ह्यूमन राइट काउंसिल जो है एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है यूनाइटेड नेशन के अंदर, ठीक है। और बेसिकली ये डिस्कशन करती है कैसे, अ, प्रोटेक्शन किया जा सकता है, प्रमोशन कर सकते हैं ह्यूमन राइट का। इसके अलावा ह्यूमन राइट वायलेशन जहाँ पर भी होता है उसके बारे में रिकमेंडेशन करना, ये कहीं ना कहीं इसका एक पर्पज़ है। इनके अलावा यूनाइटेड नेशन ऑफिस का जो, अ, जिनेवा में ये इसकी मीटिंग होती है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इनके अलावा 47 नेशन जो इसके मेंबर स्टेट के अंदर आते हैं, जिसमें डिवीज़न आपको देखने को मिलेगा कि अलग-अलग एरिया के अंदर, जैसे अफ्रीकन स्टेट को 13 सीट दी गई है, एशिया पैसिफिक को 13 सीट दी गई है, लेटिन अमेरिका और कैरिबियन को 8 सीट दी गई है। इनके अलावा वेस्टर्न यूरोप और अदर स्टेट उनको 7 सीट दी गई है, और ईस्टर्न यूरोप और स्टेट को 6 सीट दी गई है। इनके अलावा जो मेंबर है वो 3 साल के लिए चुने जाते हैं। और आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, पहली बात जो मेंबर चुने जाएंगे वो 3 साल के लिए होंगे, लेकिन वो इमीडिएट री इलेक्शन के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, अ, लगातार, अ, कंस्ट्रक्टिव टर्म के लिए, यानी 2 लगातार कार्यकाल के लिए वो एलिजिबल नहीं होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इनके अलावा यहाँ पर मेंबर स्टेट बताए गए हैं कि 1 जनवरी 2020 तक ये डेटा बताया गया है कि ये मेंबर हैं। इसमें अगर आपके नेबरिंग कंट्रीज़ में देखोगे तो चाइना, पाकिस्तान, नेपाल और इंडिया, ये चारों कंट्रीज़ इसमें मेंबर आपको देखने को मिलेगी। तो ये ब्रीफ इन्फॉर्मेशन थी United Nation human right council के बारे में। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे।
पेज नंबर टेन पे जो है ये मिशन इंद्रधनुष वाली जो स्कीम है इसके बारे में आप ज़रूर कमेंट करेंगे, कौन-कौन से मेजर डिजीज़ जो है इसको अंदर कवर की गई या इम्यूनाइज किए जाते हैं। इसके बाद सेकंड इसी पेज पर जो इन्फॉर्मेशन है डीएसी करके यानी DEFENCE एक्विजिशन काउंसिल ने लगभग 13,700 करोड़ रुपए के जो बिड्स हैं उनको क्लियर किया गया है। इनके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट अर्जुन एम के वन ए जो टैंक है उसको जो एक तरीके से प्रोक्योरमेंट को लेकर बात की गई है। इनके अलावा DEFENCE एक्विजिशन काउंसिल को जो हेड करते हैं वो, वो करते हैं DEFENCE मिनिस्टर, और हमारे DEFENCE मिनिस्टर इस टाइम पे है राजनाथ सिंह जी। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एक इम्पोर्टेंट वर्ड यूज़ किया गया है कल्याणी एम फोर और कल्याणी एम फोर आर्म्ड व्हीकल है ये आर्मी का। इसकी खास बात क्या वो हम बात करेंगे। ये डीआरडीओ द्वारा एक तरीके से मोस्टली जो प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं या जो DEFENCE रिलेटेड प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं वो डीआरडीओ या उसके वेरियस ग्रुप्स द्वारा जो है वो बनाए जा रहे हैं, यानी इंडिजीनियस प्रोडक्ट को जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या DEFENCE मिनिस्ट्री जो प्रायोरिटी में रख रही है। इसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट है कल्याणी एम फोर, ये जो वर्ड आप नोट करेंगे यहाँ पर ये जो कुछ वर्ड यूज़ किए गए हैं इनको नोट करेंगे। Kalyani M four is a multi role platform designed for quick mobility in rough terrain and areas affected by mine and improved, uh, improved explosive devices threat. An official said the deal is for 27 vehicle. इन 27 ऐसे व्हीकल खरीदने जा रही है सर, अ, जो DEFENCE मिनिस्ट्री है या हमारी इंडियन आर्मी है। इसका काम क्या है बेसिकली, जो रफ टेरेन एरियाज होते हैं जहाँ पर माइंस है या कई जगह पर आईईडी, अ, जो है वो, अ, इम्पोज कर दी जाती है या ज़मीन के अंदर आपको देखने आई इस तरह के विस्फोट आपको देखने को मिलते हैं, उनको काउंटर करने के लिए कल्याणी एम फोर एक मल्टी रोल प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करवाएगी। तो ये सिक्योरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रोडक्ट है और इस तरह के जो, इस तरह की जो एक तरीके से DEFENCE इंप्रूवमेंट है वो नीड ऑफ द आवर कह सकते हैं, जिसकी ज़रूरत है इस टाइम पे। इसके बाद फॉरेन अफेयर सेक्शन के अंदर या वर्ल्ड अफेयर सेक्शन के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। जैसे पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर वो श्रीलंका के विजिट पर गए। अब क्योंकि भारत के लिए श्रीलंका और पाकिस्तान दोनों एक नेबरिंग कंट्री के तरह आपको देखने को मिलेंगे, तो इस एरिया के अंदर जो भी एक्टिविटीज़ होगी उनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन हमें होनी चाहिए। और यहाँ पर इन्होंने वहाँ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर श्रीलंका के अंदर गए और उन्होंने बात करी कि कनेक्टिविटी को बूस्टअप किया जाना चाहिए। और यहाँ पर आपको देखो बूस्टअप के अंदर अगर आप बात करें चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इस कॉरिडोर के बारे में बताया गया कि इस एरियाज़ को लेकर कैसे कनेक्ट करना है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को अगर आप देखेंगे तो ये जो चाइना का जिनजियांग रीजन है इसको कनेक्ट करता हुआ जो है वो ग्वादर पोर्ट तक जाता है। लेकिन ये वाला जो एरिया है जिसमें पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाइड कर रखा है या पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये इस एरिया के, के तहत जाता है। इसीलिए भारत ने चाइना की जो one road and one belt initiative है उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। वजह ये थी कि ये, ये जो आप पॉलिसी फॉलो कर रहे हैं ये भारत की इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी के खिलाफ है। अगर कोई टेरिटरी ये भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर डिस्प्यूटेड है तो थर्ड कंट्री का उसमें इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए था। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा one belt and road, road initiative China का एक इनिशिएटिव है, कनेक्टिविटी करना रोड के थ्रू या इसमें मैरीटाइम सिल्क रूट के थ्रू भी आपको कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ये बोल रहे हैं कि सेंट्रल एशिया तक कनेक्ट करना है वेरियस रीजन जो भी है इनके, और श्रीलंका के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर यानी जो महिंदा राजपक्षे उनके प्राइम मिनिस्टर हैं और गोटबिया राजपक्षे प्रेसिडेंट, इनसे उन्होंने बातचीत करी और कहा कि जो वेरियस टॉपिक्स है जिसमें, अ, ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट है, हेल्थ है, education, agriculture, science and technology, defence and security और कल्चर और टूरिज्म, इन सब चीज़ों पर वेरियस टॉपिक्स पर उन्होंने डिस्कशन किया। बाकी डिटेल बताई गई है, उनके बारे में ज़्यादा पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर इस पर्टिकुलर पेज पर ऐसा कुछ न्यूज़ नहीं है। वही अगेन फेसबुक और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो इशू चल रहा है वो रिपीटेड है। म्यांमार के अंदर प्रोटेस्ट कंटिन्यू है, राइट। तो इसमें कुछ पर्टिकुलर नई चीज़ें आपको नहीं देखने को मिलेगी। इसके बाद बिजनेस पेज या आप कह सकते हैं इकोनॉमी के सेक्शन में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे government to review anti dumping duty on Chinese steel product को लेकर ये इन्फॉर्मेशन है बिजनेस सेक्शन में या आप कह सकते हैं इकोनॉमी के अंदर। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एंटी डंपिंग ड्यूटी का मतलब क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल एक प्रोडक्ट हमें दस रुपये का मिल रहा है मान लेते हैं, ठीक है, लेकिन, अ, कोई जैसे कोई चाइनीज़ कंपनी है वो भारत में उन प्रोडक्ट को भेजती है लेकिन वो केवल आठ रुपये में मिलता है। अगर आप आज भी आप जाएंगे, हमारा और इंडियन तो हमेशा वहाँ पर, अ, हम जोड़ते हैं जहाँ पर प्राइस कम होगा। एक चीज़ें सेम चीज़ें आपको आठ रुपये की मिल रही है और सेम चीज़ आपको दस रुपये की मिल रही है, तो आप खरीदेंगे कौन सी? नेचुरल है कि हम वो जो सस्ती चीज़ है वो खरीदेंगे। तो चाइना क्या करता है, एंटी डंपिंग यानी प्रोडक्ट को डंप करता है। डंप का मतलब एक तरीके से भेजता है वहाँ पर, अ, एक तरीके से, और मटेरियल भेजेगा और सस्ते प्रोडक्ट कर देगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो दस रुपये वाले प्रोडक्ट है या जो दस रुपये वाले मार्केट है या जो उनको सेल करने वाले हैं उनकी वैल्यू क्या होगी, उनकी वैल्यू नहीं रहेगी और इसीलिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है। एंटी डंपिंग ड्यूटी का मतलब है कि इस तरह के प्रोडक्ट को रोकना। और एक वजह यह भी है कि भारत का रीजनल, अ, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप यानी जो अट्ठा सोलह कंट्री का ग्रुप था जिसमें से भारत ने एग्जिट कर लिया है, इस वजह से ये भी एक रीज़न था जिस क्योंकि इसका जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो चाइना को होने वाला था इनडायरेक्टली। तो एक रीज़न है, हालांकि इसमें बहुत सारे डिस्कशन है, डिबेट चलेगा कि इंक्लूड होना चाहिए नहीं होना चाहिए, वो एक अलग-अलग लेवल पर आप डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर क्योंकि इसी चीज़ को लेकर वेरियस कंपनीज ने लिखा है और इसमें director general of trade and remedies ये कहीं ना कहीं एनालिसिस करेगा कि जो इश्यूज़ हैं उनको, अ, कवर अप किया जा सके और इसको लेकर एंटी डंपिंग ड्यूटी के बावजूद जो इश्यूज़ हैं उनको रिजोल्यूशन किया जा सके। इसके बाद यहाँ पर जो अरब नेशंस हैं उनके साथ जो हमारे फार्मास्यूटिकल्स के मामले में या जो हेल्थ रिलेटेड जो ड्रग सप्लाई हम करते हैं उनके मामले में कैसे रिलेशंस को इंक्रीमेंट कर सकते हैं उसके बारे में बताया गया कि इंडिया का ट्रेड केवल हाइड्रोकार्बन बेस्ड नहीं है, यानी भारत जो केवल तेल और गैस के लिए ही नहीं इम्पोर्टेंट है, जो अरब कंट्रीज़ हैं उनको उनके साथ हमारे फार्मा सेक्टर के अंदर भी इम्पोर्टेंट है। आप सबको पता होगा फार्मा के अंदर दुनिया का बड़ा हब है इंडिया, और अगर आप देखेंगे रिसेंटली जो वैक्सीन सप्लाई हो रही है, या वैक्सीन मैत्री के नाम से हम दुनिया भर में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को सप्लाई कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट की तरह हम भारत की भूमिका या मेडिकल सेक्टर में भारत का तेज़ी से बढ़ना अपने आप में एक प्राउड वाला मोमेंट होता है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि 160 बिलियन डॉलर का ट्रेड बास्केट है भारत और अरब कंट्रीज़ के बीच में हाइड्रोक्राब हाइड्रो हाइड्रोकार्बन के अलावा, यहाँ पर मैं पर्टिकुलर बात कर रहा हूँ हाइड्रोकार्बन के अलावा, और अगर ये ट्रेड बढ़ता है तो इसका मतलब क्या होगा कि भारत का ट्रेड डेफिसिट भी कम होगा और भारत को फॉरेन करेंसी भी अच्छी खासी मिलेगी, क्योंकि ये हम लोग इंपोर्ट कम एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे। इनके अलावा इंडियन फार्मा की जो क्रेडिबिलिटी है उसको दुनिया भर में जाना जाता है और सस्ती और अच्छी क्वालिटी की जो ड्रग्स है वो भारत में अवेलेबल करवाई जा सकती है। इनके अलावा गल्फ़ रीजन के अंदर उन्होंने बताया कि फूड सिक्योरिटी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है और दोनों कहीं ना कहीं फार्मिंग के थ्रू या ह्यूज अपॉर्चुनिटीज़ के साथ दोनों का दोनों ग्रुप यानी अरब कंट्रीज और इंडिया दोनों काम कर सकते हैं। ये एक इन्फॉर्मेशन थी बिजनेस सेक्शन से। एडिटोरियल सेक्शन में हम जाएंगे, कुछ एडिटोरियल को कवर करेंगे और देखेंगे मेजर एडिटोरियल्स को। यहाँ पर जो एडिटोरियल दिए गए हैं एडिटोरियल वाले छः नंबर पेज पे, इसमें वेरियस आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन एक आर्टिकल जो मुझे लगा कि जिस पर डिस्कस किया जाना चाहिए वो है writing more to India about Tibetology करके एक आर्टिकल है। इनके अलावा ये कोविड नाइन्टीन को लेकर है, ये अगेन म्यांमार के अंदर जो मिलिट्री ने एक तरीके से पावर कैप्चर कर रखी उसके ऊपर अगेन डिटेल में डिस्कस किया गया है। यहाँ पर हम लोग नए टॉपिक और जो यूनिक टॉपिक होंगे उनको प्रायोरिटी में रखेंगे। यहाँ पर बात की जा रही है तिब्बतोलॉजी क्या है। तिब्बतोलॉजी ये बेसिकली क्यों टर्म ये बार बार न्यूज़ हो रही है, यानी writing more about India into Tibetology. यहाँ पर बात की गई है the subject is no longer only about countering the other beyond the mountain China, यानी ये केवल काउंटरिंग का तरीका नहीं है कि तिब्बतोलॉजी एक वर्ड यूज़ किया गया। ये वर्ड बेसिकली मीडिया में कब से आया, 28 जनवरी को इंडियन आर्मी की तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज की गई कि एक तिब्बतोलॉजी यानी Tibetan history, culture and language on both side of the line of actual control in order to counter Chinese influence and propaganda, यानी एक तरीके से जो चाइना का इन्फ्लुएंस है या चाइना का एक प्रोपेगेंडा जो करते हैं उस तरह के को काउंटर करने के लिए इंडियन आर्मी की तरफ से एक स्टडी, एक तरीके से आर्मी ऑफिसर्स को तिब्बतोलॉजी को लेकर स्टडी करने के बारे में बोला गया। अब आपको पता होगा तिब्बत जो है एक इम्पॉर्टेंट प्लेस है और कई और ये भी माना जाता है कि भारत और चाइना के बीच में एग्जैक्टली बाउंड्री नहीं थी, भारत और तिब्बत के बीच में बाउंड्री थी। 1962 के वॉर के बाद आपको देखने को मिलेगा जो तिब्बतन धर्मगुरु है दलाई लामा, वो भारत, उन्होंने भारत के अंदर शरण ली, अजाइलम लिया। और ये वजह भी है कि भारत और चाइना के रिलेशन वेरियस रीजन्स की वजह से डिस्टर्ब रहते हैं। तो एक, एक रीजन जो है वो तिब्बत भी है। और इसमें कई लोगों को जो जनरलाइज किया जाता है कि क्या भारत को तिब्बत को नोटिफाई करना चाहिए या तिब्बत को एक अलग कंट्री माननी चाहिए, ऐसा भारत बहुत ही मुश्किल करेगा। रीजन इज़ दैट कि चीज़ें जो है इमोशनल कम होती है, प्रैक्टिकल अप्रोच होती है। भारत के चाइना के साथ फ़िलहाल रिलेशन है, आने वाले टाइम में क्या होगा वो अलग इश्यू है, लेकिन फ़िलहाल जो है भारत इसमें इस पूरे रीजन को एक तरीके से लैंग्वेज को स्टडी करना, कल्चर को स्टडी करना, इस चीज़ पर काम करेगा। इनके अलावा हिमालय को अगर आप देखेंगे तो नेपाल, भूटान, सिक्किम और वेरियस जो जगह है उनकी वजह से न्यूज़ में रहते हैं। अगर आप तिब्बत को लेकर वेरियस पॉलिसीज़ को देखेंगे, कॉलोनियल पीरियड के अंदर भी जब वेरियस गवर्नर जनरल और वाइसराय आपको देखने को मिलेंगे, जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में आप इंडिया का फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ेंगे, वहाँ पर भी आपको तिब्बत पॉलिसी को लेकर या, या अंग्रेज़ या ब्रिटिशियर या तिब्बत के बीच में रिलेशन कैसे थे, उन चीज़ उन चीज़ों को लेकर भी आपको देखने को मिलेंगे। भारत और चाइना के बीच में जो मैकमोहन लाइन है उस चीज़ के बारे में और वेरियस रीजन्स की वजह से जो स्टडी हुई, जो इश्यूज हुए, उन सब के बारे में यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। ये एक हिमालयन होम की तरह और तिब्बतोलॉजी जो है, ऐसा नहीं कि भारत तिब्बत को एक अलग स्टेट जो है वो आपको देखने को मिलेगा या उसको नोटिफाई कर रहा है, इस तरह की चीज़ें नहीं है। लेकिन एनवायरमेंटल, सोशल और जियोपॉलिटिकल क्राइसिस को एनालिसिस करने के लिए इस तरह की स्टडी जो एक यूनिक स्ट्रेटजी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हमारी इंडियन आर्मी की तरफ से ये है कि तिब्बतोलॉजी यानी स्टडी करा जाए कि तिब्बत की कल्चर क्या है, उसकी लैंग्वेज क्या है और उसका स्ट्रक्चर किस तरीके का है। ये एक अलग तरीके की स्ट्रेटजी जो है हमारी फोर्सेस एक, एक तरीके से फॉलो कर रही है। इसके बाद ये वाला जो आर्टिकल है ये excise duty fiscal policy contradiction को लेकर आर्टिकल है और दोनों वर्ड का मतलब क्या है, एक्साइज ड्यूटी क्या होती है बेसिकली। एक्साइज ड्यूटी अगर आप देखेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट अगर इम्पोज करती है तो वो स्टेट गवर्नमेंट के साथ शेयर करनी पड़ेगी, तो एक तरीके से कह सकते हैं एक टैक्स है। और अगर आप रिसेंटली फ्यूल प्राइसेस देखेंगे, पेट्रोलियम, डीजल और वेरियस प्राइसेस को, उसमें इंक्रीज़ के एक रीज़न माना जाता है कि एक्साइज ड्यूटी को बार बार बढ़ाया गया। और एक्साइज ड्यूटी के बाद 2021 में जो बजट पेश किया गया उसमें एक बात लिखी गई है कि एक एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड सेस करके एक लगाया जाएगा और एक्साइज ड्यूटी को कम किया जाएगा। अब दोनों में अंतर क्या होता है, अगर हम सेस लगाएंगे तो इसका मतलब क्या होता है, सेस पर्टिकुलर एक टॉपिक के लिए लगाया जाता है, पर्टिकुलर एक तरीके से टारगेटेड एरिया के लिए लगाया जाता है, लेकिन वो स्टेट गवर्नमेंट के साथ शेयर नहीं करना पड़ता। लेकिन एक्साइज ड्यूटी अगर आप लगाओगे तो स्टेट गवर्नमेंट के साथ शेयर करना पड़ेगा। यानी ओवरऑल इसका अगर आप देखेंगे इम्पैक्ट, स्टेट गवर्नमेंट के रेवेन्यूज़ को लॉस आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा जीएसटी के अंदर अगर आप देखेंगे, यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के अंदर पेट्रोल और दूसरे प्रोडक्ट जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट वो इंक्लूड नहीं किए गए हैं। ये यहाँ पर आपको फोटोग्राफ देखेंगे और फोटोग्राफ में जो आपको प्राइसेस देखने हंड्रेड क्रॉस कर रहा है, कई जगह हंड्रेड टच कर रहा है, तो ये नंबर जो है इसमें बताया गया कि जो एक्साइज ड्यूटी का इंक्रीज होना है, एक्साइज ड्यूटी और फिस्कल पॉलिसी यानी जो हमारी राजकोषीय नीति है उसके बीच में कॉन्ट्रडिक्शन आपको देखने को मिलेगा। और वेरियस रीजन्स की वजह से जो फिस्कल डेफिसिट के अंदर बात करेगी, fiscal responsibility budget management act जो था उसके अंदर इस बारे में बात करी गई थी कि हमें अपना जो फिस्कल डेफिसिट है उसको कंट्रोल करना है। इसके अलावा रिसेंटली 2020 में सवाल हुआ था, एक मैक्रो फ्रेमवर्क करके एक टॉपिक है जिसके बारे में डिस्कस किया जाता है, बजट में क्यों प्रेजेंट किया जाता है, क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है fiscal responsibility budget management act के अंदर। ये जो एक्ट है fiscal responsibility budget management act, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वेरियस डेफिसिट को कंट्रोल करना है, जिसमें अगर आप देखेंगे फिस्कल डेफिसिट हो, रेवेन्यू डेफिसिट, प्राइमरी डेफिसिट या बजटरी डेफिसिट, इस तरह के जो घाटे हैं वो न्यूज़ में मैं रिपीट कर रहा हूँ। ये जो टॉपिक है डेफिसिट वाला या घाटे वाला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है 2021 के लिए। और इकोनॉमी के क्वेश्चन अच्छे खासे आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इकोनॉमी में बेसिक क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं और उनके अप्लीकेशन यानी बहुत टफ क्वेश्चन मैं नहीं कहूँगा, लेकिन उनके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर डिस्कशन किया गया है, इन्होंने इन डेप्थ एनालिसिस किया। और यहाँ पर भी आप देखेंगे रिपीट में fiscal responsibility and budget management act, ये इसके बारे में डिस्कस किया गया, राइट। इसके बाद जीडीपी और डेट रेशियो क्या है, ये जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक आपको अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में समझने पड़ेंगे। इनके अलावा इकोनॉमिक सर्वे के बारे में, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे में मैं हमेशा बोलता हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है गवर्नमेंट के डेटा को एनालिसिस करने के लिए, तो इकोनॉमिक सर्वे, और अगर आप इकोनॉमिक सर्वे फुल नहीं पढ़ पाते हैं तो मैंने एक हाईलाइट जो है वो भेज भी दी थी, अगर आपको नहीं मिली है तो मैं आज फिर रिपीट कर दूंगा। इकोनॉमिक सर्वे की हाईलाइट है 20-22 पेज की, वो आप पढ़ लेना। इसके बाद लास्ट टॉपिक है बीइंग पेट्रोलियम इंडिपेंडेंट, क्या हम पेट्रोलियम इंडिपेंडेंट हो सकते हैं और क्या हम जीरो एमिशन व्हीकल प्रोग्राम को जो है वो शुरू कर सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं, इसके बारे में ये पर्टिकुलर आर्टिकल है। यानी पेट्रोलियम को हम लोग, पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उनके बिना व्हीकल्स को फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद इसमें वेरियस स्कीम्स के बारे में डिस्कशन किया गया, भारत के क्लीन सोर्सेज ऑफ एनर्जी के बारे में डिस्कशन किया गया। इनके अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर कई सारे स्कीम और प्ला-, प्लान या पॉलिसी के बारे में डिस्कशन किया गया है। National electrical electric mobility mission plan, इसके अलावा 2022 तक इंडिया के जो efficient standard for passenger car है उसमें 20% लेस स्ट्रिंजेंट होगा यूरोपियन यूनियन स्टैंडर्ड के कंपेयर में। इनके अलावा ये प्लान के बारे में डिस्कशन किया गया। केवल यही प्लान नहीं, 2018 के अंदर भारत की नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी आई, राइट। ये कुछ यहाँ पर जो कीवर्ड यूज किए गए हैं, या faster adaptation and manufacturing electrical vehicle, यानी जो हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल को अडेप्ट करेंगे उसमें फास्टर अडेप्टेशन होना चाहिए और मैन्युफैक्चरिंग होना चाहिए। या नॉन फॉसिल फ्यूल, यानी जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो होते हैं जिसमें, अ, पेट्रोल है, डीजल है, इस तरह के बजाय हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल की तरफ ट्रांजिशन करें, राइट। हालांकि इलेक्ट्रिकल व्हीकल की तरफ ट्रांजिशन करना इतना ईजी नहीं है क्योंकि इसके लिए हमें इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी और जो हमारे ऑलरेडी डीजल और पेट्रोलियम के व्हीकल्स हैं उनको ट्रांसफॉर्मेशन करना पड़ेगा। हालांकि वेरियस स्टेप उठाए जा रहे हैं, जैसे भारत स्टैंडर्ड 6 को इम्प्लीमेंटेशन करना, ये कुछ चीज़ें हैं। अगर आप देखेंगे रिसेंटली जो आप बाइक खरीदने जाएंगे या कोई भी व्हीकल खरीदने जाएंगे तो उस पर बी एस सिक्स लिखा होगा और बी एस सिक्स लिखने की वजह से उसका प्राइसेस में भी इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। इससे आप रिलेट कर सकते हैं 2021 में जो एक पॉलिसी डिस्कस की जा रही है स्क्रैपेज पॉलिसी को लेकर और एक ग्रीन टैक्स 2022 से जो इम्पोज किया जाएगा उसके बारे में भी इंटर रिलेटेड ये चीज़ें होंगी व्हीकल मूवमेंट को लेकर। एयर पोल्यूशन जो है 2021 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो रिलेट करती है एक, एक तरीके से एक दूसरे से ये चीज़ें। इनके अलावा, अ, जो international council on clean transportation है उन्होंने कहा कि 50% रिडक्शन होना चाहिए, अ, 2030 तक अगर कंजप्शन के अंदर, और न्यू व्हीकल जो होंगे उनके अंदर जो है वो आपको कोशिश करें कि वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल को जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। तो इन चीज़ों के बारे में बताया गया और इसके लिए ज़रूरी है कि भारत को जीएसटी के जो रेट्स हैं उनको थोड़ा सा, अ, प्रोफेशनल करना पड़ेगा, उनको थोड़ा सा एफिशिएंट करना पड़ेगा ताकि और ज़्यादा सेल किया जा सके। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी आज के The Hindu में। थैंक यू ऑल, जय हिंद।